गर्विनियां के वे देवुता तो ए जागे जो कुण है गर्विनियां के वे देवुता तो ए जागे जो कुण है दुनिया कहे कि देव सोते हैं देव सोते नहीं इसका एक गुप्त रहश्य है जो देव लोक पर आधारित है वो मैं आपको समझाता हूँ राजा बली जिसने नन्यान युग पुर्ण कर लिये और सोवा युग पुर्ण करके राजा इंद्र का राज लेना चाहता है राजा बली के द्वार पर भगवान ब्राहमन रूप में पहुँचे और राजा से कहा अलग निरंजन तो राजा ने कहा आओ ब्राहमन बोजन पाओ तो ब्राहमन ने कहा नहीं राजा मैं बोजन तब पाऊँ जब तू मुझे वचन दे तो राजा ने कहा लो माराज वचन तो राजा ने वचन दे दिया और कहा कि मुझे तीन पेर जमीन चाहिए तो राजा ने कहा कि आपकी जहाँ इच्छा हो वहाँ नाप लो तो महाराज ने अपना विक्राल रूप दारण किया और दो पेर में तीनों लोकों को माप दिया और कहा कि हे राजन अब बता में तीसरा पेर कहां रखूँ तो राजा ने कहा कि आप मेरी छाती पर रख दो तो जैसे ही बगवान ने राजा के छाती के उपर पेर रखा तो राजा को ठेट पाताल में पहुँचा दिया फिर बगवान ने कहा है राजन मैं तेरे उपर बहुत प्रसन हूँ मांग तेरी जो इच्छा हो मांग राजा ने कहा कि अब मेरी कोई इच्छा नहीं है बस आप भी मेरे साथ यहीं रहो उस दिन से ही ब्रह्मा विश्णु महस की तीनों की डूटी पाताल में लगती है इस प्रकार सभी लोग कहते हैं कि देव सोते हैं देव सोते नहीं उनका गुप्त रहश्य यह है अरे परियबाद वे आधी रात अवतार लिदो जो कुण है रे गोकुण गयों जो कुण है रे दुनिया के वे देव सोता तो एजा गे जो कुण है अरे परियबाद में जागन जागे अरे परियबाद में जागन जागे जो पाट में जो कुण है अरे डाकन पुता का में तेरे चाला न्याव करे जो कुण है अरे दुनिया के वे देव सोता तो एजा गे जो कुण है अरे चो मासा में साप छेट जा जेर चुके जो कुण है सातो तुर निप जे दरती में निप जाबावालो कुण है अरे दुनिया के वे देव होता तो एजा गे जो कुण है अरे आसो जा में बेटे नोर ता ने जो बांदे जो कुण है बारा मिना पेली कीरे बाता ये सम्यों बाच बै जावे अरे दुनिया के वे देव होता तो एजा गे जो कुण है अरे बावन रूप बली चल ली नो अरे वो बाबा जी कुण है कहे उकार वो वचन निबावे वा में सारा गुण है रे दुनिया के वे देव होता तो एजा गे जो कुण है मतर हुआ को